Hello Students, Welcome to World Channel आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बढ़ाने वालाओ Cloud Accounting 1 से Chapter No.1 Introduction to Cloud Accounting तो सबसे पहले आज का हमारा Topic No.7 और Topic है Practical Issues in Adoption of Cloud Accounting कि कौन से कौन से ऐसे Practical Issues create होते है Cloud Accounting के अंदर तो सबसे पहले हम लोग बात करें तो Practical Issues में सबसे पहला आता है Internet Reliability आपको पता है कि बहुत सी बार Cloud Accounting Software तुदा किस पे बेस करता है Internet पे यानि आपके पास Internet होगा तुही जाके आप Cloud Accounting Software का यूज कर पाओगे तो इसमें कौन सी कौन सी Problems create होती है इन Software को यूज करने में तो सबसे पहला है कि बहुत सी बार आप बहुत सी जगा पे हो या बहुत सी बार Internet का Band Width इतना अच्छा नहीं है यानि कि Internet Connection इतना अच्छा नहीं है तो ये Common Problem है जो सब को Face करना पड़ता है और जब मानलो आप बहुत बड़े Level of Data को Transfer कर रहे हो Cloud Accounting या Cloud Data Servers के अंदर आपको पता ही है जैसे मानलो आप ये Business लेके बैठे हो ये आपका Business है और ये आप हो आप मानलो कोई भी तरह के Computer से आप कोई भी Software को यूज करके Cloud Accounting Software को यूज करके आपका जो Server Room होता है जैसे हमारे App जो है UGT का उसका जो Server Room है वो Delhi के अंदर है तो जो Server Room होता है जहां Servers राद दीन काम करते रहते है 2400 गंटे जहां Electric City अवेलेबल रहती है वहाँ पे पुरा Data Transfer होता है अब ये जो इतना सारा Data Transfer हो रहा है उस टाइम पे मानलो इंटरनेट बराबर नहीं आया तो क्या होगा आपका Data गया मतलब कि ऐसा Problem हो सकता है कि आपका जो Risk of Outages Outages का मतलब होता है कि आपका Data चला भी जा सकता है Lost हो सकता है ऐसी Situation में जब आपके पास प्रॉपर Internet Facility ना हो या तो जो भी Internet Facility है वो ढंक से काम कर रही ना हो तो यहाँ पर Enterprise जो है उसको यहाँ पर Solution क्या है तो Solution यह है कि अच्छी bandwidth ले अच्छी bandwidth याने कि अच्छा Internet Connection ले जो उसके Business को ऐसे तरह के Outages से ऐसे तरह के Losses से बचाए Clear हो गया तो पहला Practical Issue क्या है Internet Reliability अच्छा Internet होगा तो ही जाके आप बड़े Amount of Data को Transfer करो अपने Servers के अंदर Next बात करें Number 2 Data Security Concern अच्छा Data Security ना बहुत बड़ा Major Issue है जब अम लोग Cloud Environment की बात करें यह बहुत बड़ा Major Issue बन चुका है बहुत बड़ा Challenge बन चुका है क्योंकि जो user होता है उसको Accountability चाहिए अपने Data की और आपको पता है कोई भी ऐसा Provider नहीं है जो 100% Data Privacy बोलता हो कोई भी ऐसा Data Provider नहीं है Cloud Accounting Provider नहीं है जो कहता हो कि हम आपको पूरी Security देते हैं 100% हमारा Secure है जो hackers वकेरा लोग होते हैं वो कैसे भी करके Security को तोड़ का मतलब हम कहेंगे Security का तोड़ निकाली देते है आराम से Security को तोड़ सकते है ठीक है जिसमें बहुत सी बार आता है Insecure APIs का यूज करना या मानलो आपके Software में Malasious Activities या Insiders आ जाते है या Oversight और नेगलेक कर रहे हैं आप प्रॉपर Cloud Accounting Management को तो ऐसे टाइम पे आपका जो देटा सिक्योरिटी है वो जा सकता है आपको पता है कुछ टाइम पहले जैसे आपने Hospital का नाम सुनाओगा केडी Hospital उस केडी Hospital पे हैकर्स ने एक्टेक किया था मतलब कि जो एक्टेक हुआ था वो हैकिंग एक्टेक हुआ था और उससे उसकी चितना भी सौफवेर था चितना भी सर्वर्स था वो सब ब्लॉक कर दिया और उन्होंने पैसा वांगा था अनब्लॉक करने के लिए तो ऐसी बहुत सी एक्टिविटीज हमको हमारे डिल्ली लाइफ में देखने को मिलती है जिसको हम कहते है डेटा सिक्यर्टिक कंसर्ण तो एक प्रैक्टिकल इसम है क्लाउड अकाउंटिंग का आगे बात करें तो आपको पता ही है विकॉम सेम्टू में हम लोग टोटल चार सबजेक्ट पढ़ाते है क्लाउड अकाउंटिंग, फाइनेशल अकाउंटिंग, फ्री, स्टेटिक्स और इकोनामिक्स तो अगर आप लोग हमारी बैच को जॉइन करना चाहते तो अभी के अभी प्ले स्टोर से एप को डाउनलोड करें जिसमें हमारी प्राइज है 1,999 जिसमें ये सारे सब्जेक्स आ जाएंगे और कोई भी दिक्कत है तो आप इस नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हो नेक्स्ट आगे बात करें नंबर 3, इंटिग्रेशन वीट एक्सिस्टिंग सिस्टम इसका मतलब क्या है कि cloud accounting software जो है वो आसानी से हमारी business system के साथ इंटिग्रेट कर सकते है हम workflow को proper तरीके से मतलब ओलते हैं कि जो भी तरह के challenges है उसको proper तरीके से कर सकते है बट बहुत सी बार क्या होता है पता है ये अच्छी बात है कि हम third party integration कर सकते है हमारे cloud accounting software का कोई और software के साथ integration possible है बट issue क्या है problem क्या है problem यह है compatibility issue यानि कि धंग से proper तरीके से वो integration ना हुआ हो और कोई भी तरह की दिक्कत या bug आ गया हो उसके अंदर यह हम कहेंगे data migration complexity यानि कि एक software से दूसरे software में चो data migrate होता है वो डंग से नहीं हो सकता है फिर customization requirement यानि वो business को अपने हिसाब से customization चाहिए तो ऐसे कही सारे issues इसमें देखने को मिलते हैं और integration process में सारे issues होते हैं तीन तरह के issue होते है compatibility issue data migration complexity और customization requirements clear next number four training and change management यानि कि जब cloud accounting को हम लोग accept करते हैं तो उस time पे जो employees है ना उनको तो सिखाना पड़ता है नए software को learn करना कैसे नए software को use करना है और CDC बात है आप जबी भी कोई भी employee को training देते हो या support करते हो अपने staff member को तो आपका खर्चत होता है training देने के बीचे as well as आपका काफी सारा time उसमें गुज जाता है उस नही technology को adopt करने के लिए उस नहीं तरह के system को adopt करने के लिए तो वो भी एक तरह से practical issues में आता है कि जो देखने को मिलता है cloud accounting software users को clear next आगे बात करें cost consideration अच्छा CDC बात है कि cloud accounting cost saving तो है मतलब यहां पर हमारा काफी सारा खर्चा बचता है जैसे कि हमारे on premises कोई hardware और infrastructure नहीं है मतलब मैं कहीं से भी काम कर सकता हूं में मेरे employees को बोल सकता हो आप work from home काम करो ठीक है ऐसी काफी सारी अच्छी चीजे है बट यहां पर हमको कुछ खर्चे ध्यान में रखने है जैसे हमको कुछ खर्चे ध्यान में रखने है जिसमें आ जाता है subscription fees आ गया training expense आ गया कि हम कहेंगे potential customization मेरे को कोई तरह का customization करना है integration cost आ गया दो software को integrate कर रहा हूँ तो ऐसे कही सारे खर्चे भी इसमें involved होते है जिसका कोई भी business को consider करना है इन सारे खर्चों का next आगे बात करें number six password security अच्छा देखो account managers होते हैं बहुत सी बार पता है है क्या करते है same password रखते है अपने अलग-अलग cloud accounting software का मतलब कि अलग-अलग cloud accounts का वो क्या करते है same password रखते है और password management बहुत critical problem है आज की डेट में आपको बता है यह बहुत सी बार आपका इंस्टा account, facebook account या बहुत सारे ऐसे accounts hack होते है और उसमें वो लोग जो है वो पैसा मांगके और ऐसी सब चीजे करते है और generally यह होता है hack होता है और यह इसली होता है because हमारा password वीक होता है या हमने बहुत सारी जगा पे एक तरह का password है और easy password रखा है तो password security भी एक practical issue है cloud accounting के अंदर और आखरी वाला है migration देखो migration of data ना cloud accounting में बहुत ज़्यादा time लेता है मतलब कि एक simple सी बात है कि आप अपने computer से अपना पूरा data जो है वो बेज रहे हो आपके server पे वहाँ पे computer नहीं होता है वहाँ पे क्या होता है server होता है तो आप जो है वो अपने पूरे data को server पे बेज रहे हो तो server पे बेजोगे तो सारी organization के पास इतना अच्छा internet नहीं होता है या सारी organization प्रिपर नहीं होती उस data को migrate करने के लिए यानि एक जगा से दुसरी का पे data को transfer करने के लिए क्योंकि उसके पास पहले offline PC में था अब वो offline से सीधा online पे shift हो रहा है cloud accounting में shift हो रहा है तो बहुत सी बार क्या होता है some report increase downtime during the process process के दोरान बहुत सारी report बहुत slow हो जाती है face security issues बहुत से security issues देखने को मिलते है और बहुत सी बार data भी चला जाता है ठीक है जो data डाल दिया है वो भी गायप हो जाता है और ऐसे बहुत से problem create होता है data migration के time पे मान लो पहले मेरा business जो है वो offline model पे चला रहा था बट अब मैंने क्या कर दिया मतलब मेरे business का पूरा accounting है वो offline था एक computer में normal excel sheet में मैं करता था बट अब मैंने क्या कर दिया पूरा server पे ला दिया तो server पे लाया तो जो migration के time पे बहुत से से problems create होते है और cloud migration projects बहुत expensive होते है जितना हमने सोचा होता है क्योंकि पूरा का पूरा एक company का पूरी एक company का data cloud accounting में जा रहा है तो बहुत lengthy process भी है खर्चा भी होता है तो यह इसका practical issue है तो दोस्तों उमीद करता हूं यह पूरा topic आपको बहुत अच्छे से समझ में आया हो अगा ऐसी वीडियो देखने के लिए आप लोग हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइए और थैंकियो समाच